मध्यपरदीश में साल के एंतमी विधान सभा चुनाव होने हैं लेकिन उससे पहले ही सियासी पाराख आई है खबर है कि सीम शिवराज ने राजेपाल मंगुभाई पटेल से मुलाकात थी और उनकी इस मीटिंग के बाद से अंदाजा लगाया जा रहा है कि जल ही मंध्री मंदल विस्तार होगा अब इसे लेकर भी सूबे के भाजपा द्यक्ष ने कहा कि ये तो मुख्य मंत्री का विशेशा अधिकार है वे अपने हिसाब से स्थीति को संभालेंगे बता दें कि भले ही अभी चुनावी तारीखों का एलान नहीं हुआ लेकिन सियासी पारा आसमान चड़ रहा है वो भाजपा हो या विपक्ष तमाम कोशिशों में जुटा है कि अधिक से अधिक जन समर्थन उनके पक्ष में हो इसी क्रम में तमाम योजनाओं और आयोजनों पर लाखो करोडों का खर्च किया जार है अब बेशक विधानसवा चुनाव की तारीखों का एलान ना हुआ हो लेकिन चुनावी मूड में रहने वाली बीजेपी एक बार फिर से कॉंग्रेस को पीछे छोड़ते हुए अपने उमीदवारों की पहले लिस्ट जारी कर चुकी है इतना ही नई पार्टी ने 20 साल की सरकार की रिपोर्ट कार जो कहते हैं रिपोर्ट भी जारी की इसके मद्धी ही चर्चा तेज हो गई कि जल्धी शिवराज अपने कैबिनेट में नए मंत्रियों को जगह देने वाले हैं दरसल नए मंत्रियों को कैबिनेट में जगा देने वाली बात की चर्चा दब तेज हो गई जब सियम शिवराज सिंग चोहान खुद मंगलवार को प्रदेश के राजेपाल मंगु भाई पटेल से मुलाकात कर देने सकते हैं। करन को साथने के लिए मुख्य मंत्री इस राणीती पर आगे बढ़ते नजर आए। संभावना तो यहां तक जताई जा रही है कि अगले कुछ दिनों में ही कैबिनेट विस्तार हो सकता है। मंत्री मंडल विस्तार को लेकर प्रदेश के भाजपार प्रमुक का कहना है कि ये क कोई नई बात नहीं है। कैबिनेट विस्तार मुख्य मंत्री का विशिशादिकार होता है। इस पर वे कभी भी कहीं भी फैसला ले सकते हैं। अगर ऐसा कोई नेड़नाई चल रहा है तो जल्द ही फैसला सामने आएगा। अब सूबे के भाजपार प्रभू का अगर ऐसा अब वे नाम कौन से हैं। नाम आपको बताएं तो राजेंदर शुकल, जालम सिंग पटेल और गौरी शंकर विसें। ऐसा कहा जा रहा है कि राजेंदर शुकल को मंत्री बनाकर विंदे शेत्र में पार्टी अपनी स्तिति को और मजबूत करना चाह रही है। वही जालम सि जो है महाकौशल शेत्र के लिए लाना चाहती है, वहाँ पर अपनी मजबूती साबित करना चाहती है। बहराल मद्य परदेश की राजनीती पर हमारी नजर है। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ।